एक और रात शाहरुख खान ने नाम कर लिया अपना एक और अवार्ड। हेलो हाय नमस्कार, आप देख रहे हैं FF NEWS. आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। कल शाहरुख खान के स्पीच सुन के दोस्तों बहुत ज़्यादा हैप्पी हुआ मैं, क्योंकि लंबे वक्त के बाद शाहरुख खान ने स्टेज पे जाके अवार्ड तो लिया ही, लेकिन एक तगड़ी स्पीच दे डाली जिस स्पीच से हमें बहुत कुछ सीखना, सीखने को मिलता है। अगर हम ये बात कहें तो दोस्तों गलत नहीं होगा। शाहरुख खान को CNNNEWS18 की तरफ से INDAIN OF THE YEAR का अवार्ड से सम्मानित किया गया। शाहरुख खान को तो बहुत सारे अवार्ड मिलते हैं, आप उनके घर चले जाएँ तो भाई उनके घर में उनका एक कमरा है जिसमें पूरा अवार्ड से भरा पड़ा है। इतना अवार्ड है कि आप गिनते गिनते थक जाएंगे। और उस, उस सूची में दोस्तों एक और अवार्ड शामिल हो गया है। शाहरुख खान ने क्या कहा दोस्तों अपने स्पीच में? शाहरुख खान ने जो तीन ब्लॉकबस्टर फिल्में दे दी एक ही साल में, शाहरुख खान ऐसे एक्टर हैं जो पच्चीस सौ करोड़ का व्यापार दिया है बॉलीवुड को। पच्चीस सौ करोड़ दोस्तों बहुत बड़ा रकम होता है। और CNNNEWS18 के, 18 के स्टेज पे बहुत सारे लोगों को बुला के सम्मानित किया गया। जो हमारे इसरो के साइंटिस्ट हैं अ, उन्हें बुलाया गया। वो स्टेज पे आके शाहरुख खान से सेल्फी के रिक्वेस्ट करते हैं। साउथ के बहुत, बहुत सारे एक्टर, बहुत सारे डायरेक्टर थे, मणि रत्नम जी थे जिन्होंने दिल से बनाई थी। शाहरुख खान ने तो बहुत सारी बातें कही कि मैं विलन बनता हूँ फिल्मों में, तो मैं चाहता हूँ कि विलन जितना खतरनाक हो उसे कुत्ते की मौत मारा भी जाए, मरते हुए दिखाया भी जाए। डॉन सीरीज को छोड़ दें तो शाहरुख खान ने जितने फिल्मों में विलेन का किरदार प्ले किया है, कुत्ते के ही मौत मरे हैं। चाहे रईस थी, बाजीगर थी, डर थी या फिर अंजाम थी, जो भी फिल्में शाहरुख खान ने विलेन प्ले किया है, डुप्लीकेट थी। तो शाहरुख खान कहते हैं कि मैं सिर्फ दो हज़ार तीन के भारतीय की तरह महसूस नहीं करता हूँ, मैं बीते वर्षों के लिए और आने वाले सभी वर्षों के लिए भारतीय की तरह महसूस करता हूँ। मैं सभी उम्र की तरह, मैं सभी उम्र की तरह, ऐसा नहीं कि चालीस साल पचास साल वाले की तरह मैं सोचता हूँ, मैं सभी उम्र की तरह भारतीय की तरह महसूस करता हूँ। हर बात पे उन्होंने इंडियन बताया, भारतीय बताया, इसलिए उन्हें INDIAN OF THE YEAR का अवार्ड से सम्मानित किया गया CNNNEWS18 की तरफ से। और कहा कि हमारे फिल्मों की तरह अगर सब कुछ ठीक ना हो, एंड में तो सब कुछ ठीक ही हो जाता है, लेकिन अगर सब कुछ ठीक ना हो तो पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। शाहरुख खान ने सीधा कहा कि अभी दो हज़ार चौबीस बाकी है। तो क्या कहना चाहते हैं, कितना हैप्पी हुए कल शाहरुख खान को आप लोग देखकर? और शाहरुख खान से लोग कहते हैं ना कि तीस साल पैंतीस साल इंडस्ट्री में आपने क्या कमाया है। कल वाला आप इवेंट देखें, आपको पता चल जाएगा कि इसरो के साइंटिस्ट क्या कहते हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं, शाहरुख खान के बारे में क्या सोच रखी जाती है। क्या कहना चाहते हैं, वीडियो के नीचे कमेंट करके अपनी राय रख सकते हैं।